क्या इच्छधारी नाग होते हैं? जानिये इस सस्च को भारत में नागों की सबसे ज़्यादा प्रजातियां पाई जाती है प्राचीन काल से लोकमानेस में यह प्रचलित है की एक ऐसा नाग होता है जो की इच्छधारी होता है अर्थात जो किसी का भी रूप धारन कर सकता है हिंदु धर्म में नाग पुजा का प्रचरन प्राचिन काल से ही रहा है। हिंदु पुराने ग्रंतों, किस्तों, कहानियों आदी में कई तरह के नागों के बारे में उल्लेक मिलता है। हिंदु पुराने कताओं में यह एक एसी कोब्रा जाती का नाग होता है जो सोव वर्ष कि उसलिंवार्ट विशेश लोगों के शरीर में नाग में आते हैं। और देश भर में नागों के कई मंदिर हैं। माना जाता है कि इच्छादरी नाग के पास एक मनी भी होती है। हिंदू पुराणिक मान्यता के हनुसार मनुष्यों और चोराश लाक योनियों के जीवों में कुछ ऐसे जीव होते हैं जो की रहस्य मैं हैं। उनमें से एक नाग भी है। प्राचिन काल में 30-40 फूर तक के नाग होते थे। स्रीक्रेश्ण ने जिस नाग हगासुर को मारा था वह करीब इतना ही बड़ा था। पुराणिक ग्रंतों में नाग वन्स और नाग कन्याओं का जित्कर भी मिलता है। महा भारत में उल्लेखी थे कि पांडु पुत्र अरजुन ने नाग कन्या उलिकी से विभा किया था। भीम के पुत्र गटोतकच का व्योहा भी एक नाग कन्या से ही हुआ था जिसका नाम एहिलवती था और जिसका पुत्र वीर योध्धा बरवरिक था। लेकिन ये नाग कन्या इच्छाधारी नहीं थी। विज्ञान और सर्प विशशक्य मानते हैं कि इच्छाधारी नागिन का चरित्र पूरी तरह से कालपनिक है। हाला कि विज्ञानिक यह तो कहते हैं कि नाग विश्व का सबसे रहस्यमई प्राणी है। यह कोई नहीं जानता है कि इच्छाधारी नाग होते भी हैं या कि यह एक कपोल कलपना है